डियर स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग आज हम पेज नंबर 138 पे हैं और चैप्टर ये हमारा ट्वेल्थ चल रहा है। Twelfth chapter how heavy how light ठीक है? अब देखिए इसमें क्या है हेडिंग ग्राम्स एंड किलोग्राम्स ठीक है? कि ग्राम और किलोग्राम में क्या मतलब कौन सी चीज़ों को हम ग्राम में मेज़र करते हैं, कौन सी चीज़ों को हम किलोग्राम में मेज़र करते हैं। आप सबको पता है ग्राम छोटी यूनिट है और किलोग्राम बड़ी है। मतलब जैसे अगर हम बात करें तो one K G equal to thousand gram होता है, सबको पता है। One K G equal to thousand gram मतलब इतने ग्राम्स से मिलके एक के जी बनता है, वन के जी बनता है, ठीक है। और हाफ के जी में कितने हो जाएंगे? हाफ के जी में फाइव हंड्रेड ग्राम, ठीक है, five hundred gram, five hundred gram, यहाँ पे फाइव हंड्रेड लिखा है। Okay, name five things that we usually buy in grams. पांच चीज़ों के नाम लिखो जो हम ग्राम्स में खरीदते हैं और जो हम किलोग्राम में खरीदते हैं। जैसे क्या क्या है देखो, चिल्ली पाउडर, ठीक है, टर्मरिक पाउडर, क्लोव्स लौंग होती है, देखो चिल्ली पाउडर पता ही है, मिर्च का पाउडर, ये हम ग्राम्स में खरीदते हैं, किलो में नहीं खरीदते। टर्मरिक पाउडर, हल्दी पाउडर, ये भी ग्राम में खरीदते हैं। क्लोव्स मतलब लौंग, लौंग होता है, ये भी मसाला होता है, स्पाइस है ये भी। कार्डेमोम, ये भी एक स्पाइस है और मसाला है ये, धनिया जिसको हम बोलते हैं, कार्डेमोम ग्राम्स में खरीदते हैं। उसके बाद अलम फिटकरी जो होती है, ये भी हम ग्राम में खरीदते हैं, ठीक है। अलम मतलब फिटकरी, जैसे दाढ़ी वाड़ी बनाते हैं तो कट लग जाता है तो ये लगाते हैं हम, अलम लगाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए इन किलोग्राम्स, किलोग्राम्स में कौन कौन सी चीज़ें मेजर की जाती हैं। देखो यहाँ पे लिखा है पोटैटो, ठीक है, पोटैटो को हम किलोग्राम में खरीदते हैं, राइस को, चावल को, वीट गेहूं को, ठीक है। उसके बाद एप्पल, एप्पल को भी हम किलो में खरीदते हैं। उसके बाद देखो शुगर, शुगर को हम केजी में खरीदते हैं, ठीक है। यहाँ पे दाल वगैरह भी लिख सकते हैं आप, कुछ भी लिख सकते हैं अपनी मर्जी से जो आप किलोग्राम में खरीदते हैं अपने घर, आपके घर में। अब देखो यहाँ पे कह रहा है which is heavier, ठीक है, which is heavier, one kilogram cotton और वन किलोग्राम आयरन। अब देखो वन के जी वन के जी बोल रहा है, वैसे तो इक्वली हैवी है वो, हैवी हैवी तो कौन सा मतलब इक्वली है क्योंकि वेट इक्वल है। लेकिन अगर हम डेंसिटी की बात करें, डेंसिटी की बात करें तो किसकी ज़्यादा है, आयरन की ज़्यादा है डेंसिटी। क्यों ज़्यादा है आयरन की डेंसिटी? क्योंकि वो कम स्पेस में, देखो अगर आयरन का हम वन के जी वेट लेते हैं, वेट लेते हैं, ठीक है, तो वो वो इतनी जगह में आ जाता है, इतनी जगह में, ठीक है, छोटी सी जगह में, इतनी जगह में। लेकिन अगर हम कॉटन की बात करें तो बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जगह लेगा वो, ठीक है। तो इसलिए डेंसिटी क्या होती है? स्पेस पे डिपेंड करती है, एरिया पे डिपेंड करती है, ठीक है। जो आयरन है वो वन के जी में ही थोड़ी सी जगह में आता है, लेकिन जो कॉटन है वो ज़्यादा जगह में आता है, ज़्यादा जगह में आता है, ठीक है, बहुत जगह में आता है। तो इसलिए जगह अगर कम होगी तो डेंसिटी ज़्यादा हो जाएगी उतने ही वेट में, ठीक हो, ठीक है, क्योंकि डेंसिटी जो होती है वो एरिया पे डिपेंड करती है, मतलब जगह पे डिपेंड करती है। तो यहाँ पे देखो यही इसका एग्जाम्पल दिया हुआ है हमें डेंसिटी समझाने के लिए। यहाँ पे कॉटन लिया है और एक देखो वेट ले रखा है इस पर्सन ने, इसके हाथ में वन के जी का वेट है, बट्टा है वन के जी का, और ये क्या कर रहा है देखो, आ, ये कह रहा है इसने फेंक दिया, बट पहले देखो इस, इस इसने एक लड़की है एक लड़का है, ठीक है, इस लड़की ने इसके ऊपर पिलो फेंका, लड़के के ऊपर देखो नीचे दिखाया हुआ है, इस लड़की ने इसके ऊपर पिलो फेंका, ठीक है, यहाँ पे पिलो नहीं फेंका, वाटरमेलन फेंका वैसे, लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर हम पिलो फेंकेंगे, पिलो जिसमें कॉटन होता है तो इतना ज़्यादा हैवी नहीं होता, लेकिन फिर यहाँ वेट फेंका इन्होंने तो देखो बहुत ज़ोर से लगेगा, आउच, आ, मतलब ऐसे मर गया, ठीक है। Sir she threw a heavy watermelon at me, इसने मेरे ऊपर एक हैवी वाटरमेलन फेंका सर, ये बोल रहा है लड़का, ठीक है। और ये क्या कह रही देखो, he threw a one K G pillow of cotton, कि इसने मतलब एक किलो कॉटन का पिलो फेंका है। So I threw a one K G watermelon, इसलिए मैंने वन के जी वाटरमेलन फेंका। Yesterday you said that the weight of one K G cotton and one K G melon is equal. कल आपने बताया था, कहा था कि वन के जी जो कॉटन है और वन के जी मेलन है वो इक्वल है वेट में, ठीक है। मतलब टीचर को भी ऐसे बोल रहे हैं ये, मतलब ऐसे समझाने के लिए एक तरह से जोक है, फनी जोक सा लग रहा है, ठीक है। मतलब कि उसने पिलो फेंका और उसने वाटरमेलन फेंक दिया फिर, लेकिन वाटरमेलन क्योंकि कम जगह में, थोड़ी जगह में आता है, ठीक है, मतलब वैसे तो बड़ा होता है वाटरमेलन भी वन के जी का, लेकिन फिर भी कॉटन से कम जगह में आएगा। कॉटन वन के जी बहुत जगह लेगा, ठीक है, यानी कि स्पेस ज़्यादा लेगा। तो जब स्पेस ज़्यादा हो और तो उसकी डेंसिटी कम होती है, ठीक है, उतनी क्वांटिटी के अंदर। लेकिन कोई चीज़ अगर कम स्पेस घेरती है तो उसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है। तो इसलिए वाटरमेलन की डेंसिटी ज़्यादा है और पिलो की कम है, और उस, उस केस में भी जो बट्टा है उसकी डेंसिटी ज़्यादा है एज कंपेयर टू कॉटन। उसके बाद देखिए डाइंस, डाइंसन वेंट शॉपिंग, ठीक है, दिनेशन, दिनेशन भी बोल सकते हैं। Dineshan went shopping, Dineshan shopping के लिए गया। Dineshan went to a shop and bought some things. Dineshan shop पे गया और कुछ चीजें लेकर आया। His younger brother cut the end of the bill where the weights were written. उसके भाई, छोटे भाई ने जो, अ, बिल था उसका ए-, एक एंड देखो इधर से फाड़ दिया है, मतलब कट कर दिया है, कैंची से कट कर रहा है, देखो कट कर रहा है, जहाँ पर वेट लिखे हुए थे वो हिस्सा उसने कट कर दिया, ठीक है। Guess and write the weight of each thing he bought in kilo, in gram और किलोग्राम। कहता है कि गैस करो और लिखो कौन सी चीज उसने ग्राम में और कौन सी चीजें किलोग्राम में खरीदी होंगी। अब देखो आइटम्स है और वेट है। राइस हम केजी में लेते हैं तो हमने केजी लिखेंगे यहाँ पे, फाइव केजी, केजी है यहाँ पे, केजी है। उसके बाद देखो sugar one KG, mustard seeds ten KG, ये ग्राम में भी लेते हैं मस्टर्ड सीड्स, वैसे ग्राम भी लिख सकते हो लेकिन टेन ग्राम कोई नहीं लेगा, टेन के जी आएगा। वीट थ्री के जी, दाल फाइव हंड्रेड ग्राम, देखो दाल को ग्राम में लेने यहाँ पे हाफ के जी ले रहे हैं एक्चुअली ये, ठीक है। टी चाय पत्ती टू फिफ्टी ग्राम, पेपर मतलब काली मिर्च जो होती है, पेपर मतलब मिर्ची, ठीक है। और स्पेशली वैसे ब्लैक पेपर, अ, मतलब काली मिर्ची के लिए हम पेपर ज़्यादा यूज़ करते हैं, वरना चिल्ली यूज़ करते हैं ज़्यादातर। तो पेपर मिर्ची है, काली मिर्च है, I think twenty five gram थोड़ी लेते हैं ये सब चीज़ें, ये, ये ग्राम्स में है। उसके बाद देखिए क्रा-, कार एंड ट्रैक्टर, ठीक है। <clears throat> अब देखिए क्या हो गया इसके अंदर, देखो Ritu is weighing her toys, Ritu, Ritu अपने टॉयज को वे कर रही थी, कर रही है। सी वांट्स कर रही है, इज है ना प्रेजेंट में लगाएँगे। She wants to know if her tractor is heavier than her car, वो ये जानना चाहती कि उसका ट्रैक्टर हैवी है उसकी कार से या कौन सी चीज़ हैवी है, ठीक है। How would you help her to find out quickly, आप उसकी कैसे हेल्प करोगे जल्दी से फाइंड आउट करने में, ठीक है। अब देखो if I put two cars will the tractor still be heavier. अब देखो यहाँ पे इसने एक तरफ ट्रैक्टर रखा, एक तरफ कार रखी है, ट्रैक्टर नीचे गया हुआ है, तो कहती क्या अगर मैं अपनी दो कार इसके अंदर रखूँगी तो ट्रैक्टर तब भी क्या नीचे ही जाएगा, ठीक है, हैवी होगा तभी भी, ठीक है। अब देखो guess which is the heaviest, तो उसने मेजर करके बैलेंस से पता लगा लिया कि कौन सी चीज़ हैवी है। अब गैस करिए कौन सी चीज़ सबसे हैवीएस्ट होगी, ए रियल कार, ए बस और ए ट्रैक्टर, ठीक है। अब देखो कार तो बिल्कुल हल्की है, पता ही है सबको, मतलब इन तीनों में, ठीक है। बस सबसे ज़्यादा हैवी है, ट्रैक्टर से भी ज़्यादा हैवी बस होगी। Which is the heaviest thing you have seen, आप आज तक आपने सबसे हैवी चीज़ क्या देखी है? मैंने तो वैसे तो, अ, शिप भी हो सकता है हैवी, काफ़ी हैवी होता है शिप, रेल इंजन भी हैवी होता है, ठीक है, तो आप अपने हिसाब से लिखना। शिप, शिप भी लिख सकता है कोई, अगर किसी ने देखी है तो, और अगर नहीं देखी तो रेल इंजन देखा होगा, ठीक है, या फिर कोई और हैवी चीज़ देखी हो इससे भी तो वो आप लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट पेज पे, अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये स्टोरी, मज़ेदार है। देखिए एलिफेंट्स वेट, ठीक है। ओ, आ, ओह no, I can not bear this pain. एक राजा है, ठीक है, ये राजा है एक, आ, मर गया ऐसे कर रहा है, आ, इसके मुंह से निकल रहा है, ठीक है, मतलब ये इसको दर्द हो रहा है इसके पेट में, ठीक है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। तो देखो, once a king had pain in his stomach, एक बार एक राजा को उसके पेन में, सॉरी, उसके पेट में दर्द था। None of the palace doctors could cure his pain. कोई भी जो राज दरबार में, पैलेस का मतलब उसके महल में, ठीक है, कोई जो उसके महल में डॉक्टर्स थे वो उसका मतलब उसके दर्द का इलाज नहीं कर पाए, ठीक है। The king then said, king ने तब कहा, anyone who cures my pain will get gold equal to the weight of an elephant. Anyone मतलब जो कोई, ठीक है, एनीवन who cures, जो कोई क्योर करेगा, इलाज करेगा मेरे दर्द का, will get, उसको मिलेगा, क्या मिलेगा, गोल्ड, सोना मिलेगा, equal to the weight of an elephant, एक एलिफेंट के इक्वल वेट का उसको सोना मिलेगा, ठीक है। On hearing this doctors from all over the country came. ऐसा सुनकर सभी जो कंट्री के सभी कोने थे उनसे डॉक्टर्स आए, ठीक है। But only doctor Vedika could cure him. जो डॉक्टर वेदिका थी सिर्फ वही उनको क्योर कर पाई, ठीक है। यहाँ पे एक लेडी भी दिखा रखी है, देखो ये सभी आ रहे हैं, यहाँ पे एक वाइट कलर का कपड़े पहने हुए एक लेडी भी है, तो इसका नाम वेदिका है। देखो नीचे दिखाया गया है कि उसने इसका वही इलाज कर पाई। ओ great, my pain has gone, बहुत बड़ी अच्छी बात है, मेरा दर्द चला गया, ठीक है। Thank you doctor वेदिका, मतलब ये डॉक्टर वेदिका को thank you कह रहा है। तो अब ये देखो डॉक्टर वेदिका क्या बोल रही है, so can I have my reward now sir, तो अब मुझे अपना जो इनाम है वो मिल सकता है सर, मतलब ले सकती हूँ मैं श्रीमान, सर मतलब श्रीमान। अब देखो क्या होता है, लेकिन जो राजा है वो क्या बोलता है देखो, but the greedy king didn't want to give her the gold, लेकिन जो मतलब लालची राजा था वो उसको गोल्ड नहीं देना चाहता था। So he thought of a trick, इसलिए उसने एक ट्रिक सोची। Okay, first find the weight of an elephant, कि ठीक है पहले एलिफेंट का वेट मतलब तुम पता लगा लो, then I will give you that much gold, मैं तुम तुम्हें उतना ही गोल्ड दे दूंगा, ठीक है।
अब मतलब कोई इतना बड़ा बैलेंस नहीं था कि जिससे हाथी का वेट किया जा सके, ठीक है। अब देखो, Vedika was unhappy when she reached home. Vedika जो थी वो बहुत नाखुश थी, मतलब दुखी थी जब वो अपने घर पहुंची। She told her daughter the whole story. उसने अपनी बेटी को पूरी स्टोरी बताई, ठीक है। अब देखो, how can I weigh an elephant, where will I get such a big balance, ठीक है। वो कहती है कि मैं एलिफेंट को कैसे मतलब वे कर सकती हूँ, उसका वेट कैसे पता लगा सकती हूँ, मैं इतना बड़ा बैलेंस कहाँ मुझे मिलेगा, ठीक है, इतना बड़ा बैलेंस मुझे कहाँ मिलेगा, ये बोल रही है। तो उसकी बेटी देखिए क्या कहती है, don't worry माँ, चिंता मत करो माँ, ठीक है। I have an idea, मेरे पास एक आइडिया है, ठीक है। Tell the king to arrange an elephant and a big boat. King को कहो कि एक बड़ा एक एलिफेंट अरेंज करे और एक बड़ी बोट अरेंज करे, ठीक है, प्रबंध करे, मतलब एक एलिफेंट का और एक हाथी का और एक बड़ी बोट का प्रबंध करे, ठीक है, उसने बोला ऐसे। Next morning doctor Vedika invited the king near a river. अगली सुबह डॉक्टर वेदिका ने किंग को, राजा को एक नदी के पास इनवाइट किया, ठीक है, आमंत्रित किया। The king came with an elephant and a big boat. जो राजा था वो एक एलिफेंट के साथ एक बड़ी बोट के साथ आया। I think is a fool, मैं सोचता हूँ कि ये मूर्ख है। How will she weigh an elephant with a boat, वो एक एलिफेंट को एक बोट के साथ कैसे वे करेगी, है ना। आप सबने हो सकता है पढ़ भी ली हो, इंटरेस्टिंग स्टोरी है, देखिए बहुत मज़ेदार है। अब देखो क्या, देखो क्या होता है। Vedika's daughter went into the river, Vedika की बेटी रिवर में चली गई, नदी में। She marked on the boat how much it sink in the river, ठीक है। अब देखो उसने क्या किया, बोट के ऊपर मार्क लगा दिया कि कहाँ तक वो रिवर में डूबी हुई है, ठीक है, क्योंकि पहले भी ऑलरेडी थोड़ी सी तो नीचे ही रहती है ना बोट, पानी से नीचे रहती है, ठीक है, डूबी हुई होती है थोड़ी सी, फिर उसमें अभी वो एलिफेंट को चढ़ाएगी फिर और ज़्यादा डूब जाएगी, ठीक है, तो फिर से मार्क लगाएगी वो, ठीक है, तो इस तरह से उसको पता चल जाए कितना एलिफेंट का वेट है। Then she asked them to bring the elephant into the boat. तब उसने मतलब एलिफेंट को बोट में लेकर आने के लिए कहा। The boat sank deeper. अब जो बोट थी वो और भी नीचे डूब गई है ना, नीचे चली गई है एलिफेंट के वेट की वजह से। So she mark the new water level on the boat. अब उसने एक और नया वाटर, देखो नया एक और वाटर लेवल मार्क किया बोट के ऊपर, है ना, कि अब कितना हो गया लेवल, तो इससे डिफरेंस पता चल गया उसको वेट का। अब देखो, now imagine what happen next and complete the story. अब इमेजिन करो क्या हुआ होगा उसके बाद और स्टोरी को कंप्लीट करो। Discuss with your friends how Vedika's daughter found the weight of an elephant, ठीक है, और ये भी डिस्कस करो कि वेदिका की बेटी ने एलिफेंट का वेट कैसे निकाला। अब देखो, अब उसको इस वेट निकल गया है ना, अब वो उसके इक्वल सोना मांगेंगे जितना मार्क लगाया है, पहले जितना मार्क लगाया था और अब जितना मार्क लगाया, उनके बीच का डिफरेंस पता चल गया। अब एलिफेंट को उतार लेंगे बोट से और फिर उसमें गोल्ड डलवाएँगे, जहाँ फिर जहाँ तक मार्क हुआ था वहाँ तक जब तक गोल्ड डाला जाएगा, इक्वल लेवल हो जाएगा जब तक, तो उतना ही वेट उस एलिफेंट का और गोल्ड का हो जाएगा। इस तरह से वो, और अब राजा भी मतलब बच नहीं सकता है क्योंकि उसने क्या किया है, मतलब वायदा किया था भाई मैं दूँगा, अब वेट भी पता चल गया है एलिफेंट का तो दे, देना पड़ेगा उसको, है ना। तो ये आप इसको कंप्लीट करना है सभी बच्चे स्टोरी को। ओके, नेक्स्ट देखिए, How much the chair weigh. अब देखिए चेयर का कितना वेट, अब चेयर को कैसे मेजर करें, अब ये भी एक कंफ्यूजन है। अब देखो यहाँ पे भी एक ट्रिक है। Anamika wants to weigh this chair using the weighing machine. एक वेइंग मशीन है, उसकी हेल्प से ये इसको वे करना चाहती है अनामिका। लेकिन can you suggest a way for doing this? Yes, will we can suggest. अब देखो यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम, एक लकड़ी का ऐसे चौड़ा सा पट्टा रख दो इसके ऊपर, वेइंग मशीन के ऊपर, जिसके ऊपर चेयर आ सके, ठीक है। ऐसे लकड़ी का एक फट्टा, मतलब चौड़ा सा विड्थ जिसकी हो वो रख देंगे ताकि जो इसके ऊपर सीधा आ जाए, ठीक है। इतना इतना चौड़ा और इतना, मतलब ताकि ये चेयर आराम से रखी जा सके, तो उसकी हेल्प से हम मेजर कर सकते हैं। लेकिन इस तरह से रखना पड़ेगा कि हमें वेट भी दिखाई देता रहे, ठीक है। ओके, उसके बाद देखो ब्रोकन स्टोन्स, मतलब लकड़ी का फट्टा ऐसा हो सकता है कि जिसमें साइडों में ज़्यादा मतलब जगह हो और बीच में दिखाई देता हो, तो उस पर भी हम रख सकते हैं, ठीक है। ओके, उसके बाद देखिए broken stones, Abdu sells firewood, जो अब्दू है वो लकड़ियाँ बेचता था, ठीक है, आग जलाने की लकड़ियाँ। There was a stone in his in his shop which weighed thirteen K G. उसकी शॉप में एक वेट था, बट्टा था जिसका वेट था थर्टीन के जी, मतलब पत्थर था एक्चुअली वो, ठीक है। और वो वे का यूज़, मतलब उसको वेट के रूप में यूज़ करता था, बट्टे के रूप में यूज़ करता था, मतलब उसने मेज़र कर रखा था पहले बट्टों से उस पत्थर को। He used it to weight firewood, वो उसको मतलब लकड़ियाँ, लकड़ियों को वेट करने के लिए यूज़ करता था, मतलब उसका भार तोलने के लिए, ठीक है। और वो थर्टीन के जी का स्टोन था। अब क्या हुआ, one day the stone fell down and broke into three pieces which weight. अब क्या था, एक दिन जो पत्थर था ना नीचे गिर गया और टूट गया तीन टुकड़ों में, ठीक है। और उनका वेट कितना कितना हो गया, टू के जी, फाइव के जी, सिक्स के जी, ठीक है। देखो टू और फाइव सेवन, सेवन और सिक्स थर्टीन के जी, ये थर्टीन के जी जो था वो टुकड़ों में टूट गया। अब देखो क्या हुआ, यहाँ पे दिखा रखे देखो five K G six K G two K G but Abdu was very smart लेकिन जो अब्दू था वो बहुत ही स्मार्ट था। He use those three pieces मतलब बहुत ही इंटेलिजेंट था ये कहने का मतलब ठीक है? और he use to he use those three pieces to weigh firewood of all weights अब वो उन तीनों पीसेस को यूज़ करता था लकड़ियों को मेजर करने के लिए सभी वेट्स को मतलब सभी कोई जैसे वन के जी से लेकर नाइन के जी तक वो वेट करने लग गया इन सभी तीनों वेट्स का यूज़ करके। ठीक है, पहले तो वो सिर्फ़ थर्टीन के जी ही वेट कर पाता था इस बट्टे से, लेकिन अब वो वन के जी से नाइन के जी के के जी तक का यूज़ करने लगा इन बट्टों की हेल्प से। ठीक है, और थर्टीन के जी भी तो कर ही सकता है इन सभी को रख के। ठीक है तो थर्टीन के जी भी कर सकता है। Here is how Abdu weight one K G of firewood अब देखो, यहाँ पे वो देखो कैसे वन के जी को वे करता है। Ah the weight of this bundle is one K G किस जो वेट है इस बंडल का वो वन के जी कैसे पता लगाएगा? देखो, जो एक साइड उसने क्या किया सिक्स के जी रख दिया और दूसरी साइड उसने जो लकड़ी है वो रखी और फाइव पहले फाइव के जी का बट्टा रख दिया और फिर लकड़ियाँ रखता गया। तो पता चल गया जब इक्वल हुआ कि वन के जी की का बंडल है ये, ठीक है? तो ऐसे किया, क्योंकि दोनों साइड सिक्स के जी सिक्स के जी हो गया ना, लेकिन फाइव के जी का एक बट्टा है और जो लकड़ियाँ हैं वो सिर्फ़ वन के जी है, ठीक है? इस तरह से उसने वन के जी का पता लगाया। नेक्स्ट पेज पे देखो, अब वो टू के जी का भी पता लगाएगा। Now now you show how Abdu will use these stone pieces to weigh अब देखो फोर के जी फायरवुड कैसे पता लगाएगा। अब चार के जी किसी को फोर के जी ही लकड़ियाँ लेनी है तो कैसे लेगा वो, ठीक है? अब देखो क्या करेगा वो, एक साइड में सिक्स के जी रखेगा, सिक्स के जी रख दिया और एक साइड में टू के जी रखेगा। तो पहले फोर के जी हो गया, एक मतलब इस साइड फोर के जी बच गया क्योंकि इधर टू के जी रख दिया, सिक्स के जी रखा यहाँ पे और यहाँ पे टू के जी ऑलरेडी रख दिया, ठीक है? तो अब कितना बच गया, यहाँ फोर के जी बच गया एक्स्ट्रा, तो यानी कि फोर के जी अब वो लकड़ियाँ रख देगा तो इक्वल हो जाएगा, यानी कि जो लकड़ियाँ होंगी वो फोर के जी की होंगी। अब देखो थ्री के जी ऑफ़ फायरवुड, अब थ्री के जी कैसे मेजर करेगा? अब देखो फिर से देखो जो फाइव के जी और टू के जी के बट्टे का यूज करेगा वो, एक साइड फाइव के जी रख दिया और एक साइड टू के जी रख दिया, ठीक है, और बाकी लकड़ियाँ रख दी, क्योंकि देखो फाइव में से टू गया तो थ्री के जी, यानी कि यहाँ पे थ्री के जी एक्स्ट्रा है, यानी कि थ्री के जी अब लकड़ियाँ रखेगा तो थ्री के जी मेजर हो जाएँगी। सेवन के जी ऑफ फायरवुड कैसे मेजर करेगा? सेवन के जी के लिए क्या करेगा ये देखो, टू के जी और फाइव के जी इन दोनों बट्टों को रख देगा, है ना, टू के जी और सेवन के जी के बट्टे रख देगा एक साइड में, फाइव के जी प्लस में टू के जी, है ना, ऐसे रख देगा तो हमें पता चल जाएगा। और भी इसमें कॉम्बिनेशन बन सकती हैं, ठीक है। देखो अगर हम सिक्स और फाइव का बट्टा रखें तो इलेवन के जी बन जाएगा, है ना, इलेवन के जी, इलेवन के जी हो सकता है। उसी तरह से सिक्स और टू रखेंगे तो एट हो जाएगा, है ना।
इस तरीके से वो मेजर कर सकता है। और तीनों का यूज़ करेगा तो थर्टीन के जी तो हो ही सकता है, ठीक है। Okay, that's all for today's class. Have a nice day.